को बहाना बना के तो फौज पालनी है।
नमस्कार दोस्तों, मैं अंबर जैदी और एक बार फिर से आप सबका बहुत स्वागत करती हूँ हमारे आज के खास कार्यक्रम में। और आज एक बार फिर से हमारे साथ खास मेहमान हैं डॉक्टर Amjad Ayub Mirza, आप सबके जाने पहचाने हैं। बहुत स्वागत है आपका, नमस्कार।
नमस्कार, thank you very much for having me Amber ji.
Thank you so much sir, आप एक बार फिर से हमारे शो का हिस्सा बने हैं। अ, सर, एक Pakistan से खबर आ रही है, हालांकि हम सब जानते हैं कि Pakistan एक लंबे अरसे से पॉलिटिकल और जो economic crisis को फेस कर रहा है और इमरान खान को लेकर भी काफी लंबे अरसे से हम सब जान रहे हैं कि वो जेल में बंद है और वहीं अ, हालिया में जो आम चुनाव के बाद शहबाज शरीफ एक बार फिर से अ, सत्ता में आए हैं और उनकी नई सरकार बन गई है, लेकिन हाँ, एक बार फिर से Pakistan में PoliticalCrisis बनते नजर आ रहे हैं क्योंकि आईएमएफ का जो पैकेज है और जो कर्ज को लेकर शहबाज शरीफ के जो अहम कोalition के हिस्सेदार हैं asifalizardari, उन्होंने कहा है कि हम इस आईएमएफ की जो भी वजह से लोगों के ऊपर इसका बड़ा असर पड़ रहा है और हम इसको लेकर एक डिसाइसिव स्टेप लेंगे, जिससे ये सुगबुगाहट लगाई जा रही है कि दोनों के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है और आगे चलकर कुछ बड़ा हो सकता है। आप इसको किस तरह से देख रहे हैं डॉक्टर साहब?
बहुत शुक्रिया। देखिए, सबसे पहले तो बात यह है कि सत्ता में ना कभी कोई सियासी पार्टी आई है और ना आएगी उस वक्त तक जब तक कि असल सत्ता में फौज मौजूद है, क्योंकि पावर सारी जो है वो आर्मी के पास है। ये तो मोहरे हैं। अब pakistanarmy का पिछले तकरीबन 40-50 साल से ये रवैया है कि वो पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान एंटेगनिज्म को प्रमोट करते हैं। वो नहीं चाहते कि पॉलिटिकल पार्टीज किसी एक भी बड़े मुद्दे पे इकट्ठे हो जाएं। और ये जरदारी साहब जो है, इनकी जो पार्टी है, इसके बारे में तो कोई हमें शक व शुबा नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब बेनज़ीर भुट्टो पावर में आई थी 1988 के इलेक्शन के बाद, तो उन्होंने सबसे पहले जो काम किया था एज प्राइम मिनिस्टर वो ये था कि उन्होंने उसी आर्मी को तमगा जमहूरियत, मेडल ऑफ डेमोक्रेसी दिया जिसने उनके फादर को फांसी लगाई थी। तो मतलब है हमें कोई इसमें दो राय नहीं होनी चाहिए। अब जो आपका सवाल है कि आईएमएफ के हवाले से, देखिए शहबाज शरीफ साहब जो है, इनका इस वक्त जो टारगेट है वो ये है कि जैसे भी हो Pakistan को economic crisis से निकाला जाए। और वो क्राइसिस से नहीं निकल सकता जब तक कि बहुत बड़ी जो है वो फाइनेंशियल इंजेक्शन ना हो Pakistan की इकॉनमी में। एक और बात हमें याद रखनी चाहिए साउथ एशियन पॉलिटिक्स के हवाले से कि साउथ एशिया की जो पॉलिटिक्स है ये घूमती है इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के इर्द गिर्द। ये जो राजनीति है ये अवाम के हक में नहीं है, ये इस बात के हक में होती है कि हम ऐसी पॉलिसी करें, ऐसा काम करें जिससे अगले इलेक्शन में हमारी सरकार दोबारा बनने के चांसेस जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा हों। अब ये जो बयान दे रहे हैं जरदारी साहब, ये भी इसी रोशनी में हमें देखना पड़ेगा कि ये बयान भी असल में इलेक्टोरल जो कॉलेज है उसको कह रहे हैं, उसको दिखा रहे हैं कि देखो भाई हमने तो ये कह दिया था उस वक्त कि हम जो है आईएमएफ की पॉलिसी को नहीं मानते और आज जो आप लोग मुसीबत में फंसे हैं वो शहबाज शरीफ की गलतियों की वजह से और इकोनॉमिक पॉलिसियों की वजह से हैं, लेकिन अगर हम सत्ता में आ जाएं, सत्ता में आ जाएं तो हम जो है वो चीज़ों को ठीक कर लेंगे। तो ये मेरे नज़दीक कोई बड़ी बात नहीं है। ये वही शहबाज शरीफ साहब हैं जिन्होंने कहा था कि मैं आसिफ जरदारी का पेट फाड़ के पैसे निकाल लूंगा, मैं आसिफ जरदारी को लाहौर की सड़कों पे घसीटूंगा। आज वो उनके वजह से प्राइम मिनिस्टर बने हुए हैं, एक प्रेसिडेंट है, एक प्राइम मिनिस्टर है। तो ये कोई सिग्निफिकेंट बात नहीं है मेरे लिए। जी
जी डॉक्टर साहब, अगर Pakistan की पॉलिटिकल इक्वेशन को अगर समझने की कोशिश करें, अगर जिस तरह से आसिफ अली जरदारी के बयानात सामने आ रहे हैं, उससे ऐसा लग रहा है या ऐसा कुछ पॉसिबल हो सकता है, कोई PoliticalCrisis बनता है, तो जो पीपीपी है कितनी बड़ी उनकी सीटें और क्या अहम कितना अहम है इस कोएलिशन के लिए, अगर वो निकल भी जाते हैं कोएलिशन से तो क्या असर पड़ता है, किस तरह की इक्वेशन बनेगी?
जी, बहुत अच्छा सवाल किया आपने अंबर जी। देखिए, पहली बात तो ये है कि PoliticalCrisis तो परपेचुअल PoliticalCrisis चल रहा है Pakistan में 1977 से, जब भुट्टो की हुकूमत को उतारा। 11 साल का मार्शल लॉ इतना लंबा क्यों हो गया? इसीलिए हो गया कि वो PoliticalCrisis जो पैदा हुआ था 77 के कू की वजह से, वो सेटल नहीं हो पा रहा था। और फिर उस प्रेसिडेंट को यानी जनरल ज़िया को हवा के हादसे में, जहाज के हादसे में मारना पड़ा ताकि ये किसी तरह से जो क्राइसिस है रिजॉल्व हो, वो फिर भी नहीं हुआ। बेनजीर आई, उसको हटा दिया, नवाज शरीफ आए, उसको हटा दिया, फिर बेनजीर को लाया हटाया, फिर नवाज शरीफ को लाया हटाया, करते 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 इमरान खान पे तजर्बा किया और वो इमरान खान साहब जेल में बंद हैं। ठीक हो गया। तो PoliticalCrisis तो ऑन गोइंग है, ये तो Pakistan में ख़त्म नहीं हो सकता। जहां तक आपकी ये सवाल है कि इनका इलेक्टोरल कॉलेज पे बेसिकली क्या असर पड़ेगा अगर आज इलेक्शन हो जाए या साल बाद हो जाए तो पीपल पार्टी क्या गेन करेगी। पीपल पार्टी वही गेन करेगी जो रावलपिंडी जीएचक्यू और आईएसआई तय करेगी, वो वही गेन करेंगे। याद रखिए, जैसा मैंने कहा कि ये जो साउथ एशियन पॉलिटिक्स है ये घूमती है इलेक्टोरल बेनिफिट्स के इर्द गिर्द, और जाहिर है जो लोग इलेक्शन में हिस्सा लेकर जीतते हैं ये लोग इलेक्टेबल्स कहे जाते हैं। तो ये इलेक्टेबल्स Pakistan के इतिहास में आप देख लें, वही इलेक्टेबल्स जो नवाज शरीफ ने लिए वो पहले पीपल पार्टी में थे और फिर बाद में वही इलेक्टेबल्स इमरान खान के साथ हुए और फिर उन्हीं इलेक्टेबल्स ने इमरान खान की सरकार गिराई फौज के कहने पर, और आज वही इलेक्टेबल्स नवाज शरीफ के ये जो शहबाज शरीफ सरकार है इसमें बैठे हैं, तो ये शिफ्ट हो जाएंगे पीपल पार्टी में।
जी।
तो जहां तक असल जिसे कहते हैं ग्रास रूट लेवल पर पकड़ है पीपल पार्टी की, तो वो बहुत महदूद है और वो सिर्फ सिंध के कुछ इलाकों तक है, वहां पे भी लोग बहुत खिलाफ हैं पीपल्स पार्टी के।
जी। जी।
जी
जी डॉक्टर साहब, मैंने सवाल एक ये भी था मेरा आपसे कि अगर पीपल्स पार्टी इस कोएलिशन से निकल जाती है तो शहबाज शरीफ के लिए क्या हालात बनेंगी, कितनी मुश्किलें बढ़ सकती हैं और क्या टोटल कितनी सीटें हैं, क्या असर रहेगा इस पूरे कोएलिशन पे अगर पीपल्स पार्टी निकल जाती है?
देखिए, हुकूमत गिर सकती है, हुकूमत गिर सकती है, और अगर हुकूमत गिरती है तो फिर इन हाउस तब्दीली लानी पड़ेगी, और इन हाउस तब्दीली का मतलब ये है कि फिर पीपल पार्टी की क़यादत में बाकी पार्टियां जो पार्लियामेंट में हैं और मेंबर्स हैं उनको मिला के तो एक नया प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट करना पड़ेगा जो फिर अपनी कैबिनेट बनाएगा, और अगर ऐसा नहीं हो पाता तो फिर Elections की तरफ दोबारा जाना पड़ेगा Pakistan को।
जी। तो आपको क्या लग रहा है जो सूरत हाल बनती नजर आ रही है asifalizardari के बयान और एक तरफ जो शहबाज शरीफ है उनकी कोशिश है कि आईएमएफ से एक राहत मिल जाए ताकि Pakistan को इकोनॉमिक क्राइसिस से थोड़ा बाहर निकाला जा सके, ऐसे में आपको किस तरफ ये PoliticalCrisis जाते हुए नजर आ रहे हैं? क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं कि Pakistan में जब से Pakistan बना है ये क्राइसिस एकदम कांस्टेंट है। जी
देखिए, ये PoliticalCrisis जो है बेसिकली रिफ्लेक्शन है इकोनॉमिक क्राइसिस का। जब तक इकोनॉमिक क्राइसिस सॉल्व नहीं होता PoliticalCrisis जो है सॉल्व नहीं होगा। PoliticalCrisis है क्या? PoliticalCrisis ये है कि एक सेक्शन जो है वो कहता है कि हम इकोनॉमी को इस तरीके की पॉलिसीज के जरिए ठीक कर सकते हैं, दूसरा कहता है नहीं हम इस तरह से कर सकते हैं, तीसरा कहता है हम इस तरह से कर सकते हैं, और उसके अंदर लोगों को कंफ्यूज किया हुआ है। इलेक्टोरल कॉलेज बिल्कुल तकसीम शुदा है, कोई सेंट्रलाइज्ड जिसे कहते हैं कि पॉलिटिकल विजन नहीं है इस इस मुल्क का, सवाए इसके कि Pakistan की जो फाउंडेशन है वो India हेट और हिंदू हेट और कम्युनलिज्म पे और टू नेशन थ्योरी पे घूम फिर के उसी पे खड़ी है और उसकी जड़ें भी खोखली हो चुकी हैं अब कि लोग कहते हैं भाई आखिर कब तक हमने India को बहाना बना के तो फौज पालनी है, कब तक हमने जो है ये कश्मीर के अंदर दरअंदाजी करते रहना है और फिर ये इस इलाके को डिस्टेबलाइज करना है, कब तक हमने अपनी असल जो प्रॉब्लम्स हैं इकॉनमी की, जो कि basically military industrial complex versus public private sector है, इसको रिजॉल्व नहीं होने देना, तो ये जड़ें खोखली होती चली जा रही हैं। जहां तक ताल्लुक है Pakistan का कि कौन इस इकोनॉमिक क्राइसिस से Pakistan को निकाल सकता है, तो कोई भी नहीं निकाल सकता। देखें, ये economic crisis is much larger than anticipated previously. यहाँ पे पचहत्तर बिलियन डॉलर्स चाहिए अगले तीन सालों में, कहाँ से लाएगा Pakistan ये पचहत्तर बिलियन डॉलर्स? तो वो बहुत मुश्किल है। मुझे नजर नहीं आता Pakistan के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, क्योंकि इकोनॉमिकली कोई ऐसा प्लान नहीं ये बना रहे जो इनकी कॉटेज इंडस्ट्री, स्मॉल इंडस्ट्री को स्ट्रेंथन कर सके, जो कि फाउंडेशन होती है किसी भी इकोनॉमी की। और फिर ये चाइना के बहुत ज्यादा <clears throat> डिपेंडेंट हो चुके हैं, और अब जो India के इतना पावरफुल हो जाने की वजह से और दुनिया की पांचवी चौथी बड़ी इकॉनमी बनने की वजह से, और फिर उसका इंटरनेशनल स्टैचर जो है वो ये है कि India अब इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी डिसीजंस लेता है, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि जिस दिन नेटो अपनी पचहत्तरवीं सालगिरह मना रहा था, उस उसी दिन मोदी जी जो है वो नॉन नेटो कंट्री रशिया और नॉन नेटो कंट्री उसके बाद वियना गए, ऑस्ट्रिया गए।
एब्सोल्युटली। चौथी, जी। रशिया। ऑस्ट्रिया। जी।
तो यहाँ पे शिफ्ट आ रही है बहुत बड़ी अब। और ब्रिक्स भी जो है उसका कल पार्लियामेंट्री सेशन था उनका, और उसमें प्यूटन ने कहा कि हमें अब ब्रिक्स की पार्लियामेंट बनानी चाहिए। मतलब बहुत बड़ी तब्दीलियां आ रही हैं, टेक्टोनिक शिफ्ट्स आ रही हैं हमारे रीजन की पॉलिटिक्स और इकोनॉमी में, और इसको देखते हुए मैं समझता हूं कि Pakistan प्रॉक्सी रहा है और प्रॉक्सी रहेगा और ये India के खिलाफ काम करेगा, क्योंकि इनका काम ही ये है कि India के खिलाफ काम करना, और फिर they are available for any world power to work against India.
जी।
और मुझे जो डर है अंबर जी वो ये है कि जाहिर है अमेरिका डायरेक्टली तो India के खिलाफ कोई स्टेप नहीं उठा सकता, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है इनके, उनको भी वो फ्रीज करने की जरूरत नहीं कर सकता, बहुत बड़ा क्राइसिस पैदा हो जाएगा वर्ल्ड मार्केट में।
एब्सोल्युटली।
इसके अलावा अटैक तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि कर सके। मुझे ये लग रहा है, अभी मैं खोज कर रहा हूं, मैं इस पे मतलब है मेरी बात को लिटरली ना लिया जाए, लेकिन मैं ये खोज कर रहा हूं कि कहीं अमेरिका और चाइना Pakistan के, मतलब चाइना और अमेरिका वैसे तो एक दूसरे के दुश्मन हैं, लेकिन उनका एक जगह पे कॉमन इंटरेस्ट है और वो ये है कि India को किसी तरह से जो है वो इंगेज किया जाए, India को रोका जाए बढ़ने से, और उस कॉमन इंटरेस्ट का फायदा Pakistan मुझे लगता है उठा रहा है।
एब्सोल्युटली।
और बड़ी ताकतें जो है Pakistan के जहादियों के जरिए ये जो कश्मीर में जो कुछ हो रहा है इसके पीछे वो भी हैं। मुझे ये बहुत मतलब है, मेरी कॉमन सेंस मुझे बता रही है, मैं खोज कर रहा हूं, लेकिन मुझे यही लगता है कि जो कश्मीर के अंदर हमारे पांच सेना के जवान शहीद हुए और उससे पहले हुए और नौ तारीख से जो ये नई वेव चली है, इसके पीछे कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि दूसरे देशों का हाथ भी है, सिर्फ Pakistan का ये मसला नहीं है, Pakistan प्रॉक्सी की प्रॉक्सी है।
जी।
जी
एब्सोल्युटली, आपने बिल्कुल सही अ, जो आपकी अ, का ये analysis है बिल्कुल सही दिशा में जाता हुआ नज़र आ रहा है क्योंकि Pakistan जिस फ़ेज़ में है अभी, वो इतनी बड़ी अ, जुर्रत करना अफोर्ड भी नहीं कर सकता और ऐसे में कहीं न कहीं कोई बड़ा हाथ और बड़ी अ, बैकिंग है Pakistan के पीछे, जो इतनी बड़ी हिम्मत कर सकता है।
बिल्कुल
लेकिन अ, डॉक्टर साहब आपने एक ग्लोबल अ, जो ग्लोबली हम पावर का जो पैराडाइम शिफ्ट देख रहे हैं, जो कि हमारे अ, कॉन्टिनेंट में होता नज़र आ रहा है, उसमें चाइना की बात करें अ, India की बात करें और भी जो ईस्टर्न अ, कंट्रीज़ हैं अ, उन सब में अ, Pakistan की क्या रेलेवेंस आप देखते हैं?
जी। Pakistan की बड़ी रेलेवेंस है। देखिए ना, एक आप देखिए मेरी बात सुने, इंसान का शरीर कितना बड़ा होता है, बहुत बड़ा होता है ना।
<chuckles>
एक गुलाब के फूल का कांटा कितना छोटा सा होता है, छोटा सा होता है ना, लेकिन वो इतना छोटा सा कांटा अगर पांव में चुभा हो तो चल नहीं सकता बंदा, और अगर वो कांटा ना निकाले तो इन्फेक्शन, और इन्फेक्शन का इलाज ना करें तो सेप्टिसीमिया, और सेप्टिसीमिया का इलाज ना करें तो फिर आप जानती हैं कि फिर आलम बाला की तरफ जो है वो सफर शुरू हो जाता है।
जी, जी। बहुत सही एग्ज़ाम्पल दिया आपने।
तो Pakistan की बहुत रेलिवेंस है, लेकिन ये रेलिवेंस न्यूसेंस की रेलिवेंस है। ये रेलिवेंस India, देखें Pakistan, Pakistan ये याद रखें, India दुश्मनी पर कायम हुआ, हिंदू दुश्मनी पर कायम हुआ, और आज भी वो यही कर रहा है। यहीं से अब मैं सोचता रहा कि मोदी जी तीसरी टर्म में आ गए हैं, थ्री पॉइंट जीरो उनका अब ये शुरू हो गया है, तो pojk क्यों आजाद नहीं हो रहा?
जी।
तो उसमें बहुत सारे सवालात मेरे जहन में आए थे और मैं आपका ये चैनल के माध्यम से अपने आपके और अपने अपने फैंस को और आपके दर्शकों को आ, के साथ ये डिस्कस करना चाहता हूं। मैं अब इस नतीजे पे पहुंच रहा हूं कि इसमें मोदी जी की विल का मसला नहीं है। मोदी जी चाहते हैं कि pojk को लिया जाए, अमित शाह भी चाहते हैं, सब चाहते हैं। मसला कहाँ है अड़ा हुआ, क्यों नहीं pojk को वापस भारत में शामिल किया जा रहा? तो मैं अब इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि ये मसला इतना सिंपल नहीं है।
ये आप वापस मेरे साथ चलिए 1947 में। 1947 में सिर्फ देश आजाद नहीं हुआ था, बल्कि देश का बंटवारा किया गया था, देश को काटा गया था, देश के जिंदा शरीर को चीर दिया गया था, देश के जिंदा शरीर के दो बाजू काट दिए गए थे और एक नई चीज को जन्म दिया गया था जो उस वक्त के हवाले से न्यू वर्ल्ड ऑर्डर था, जिसको हम आज कह सकते हैं कि ओल्ड वर्ल्ड ऑर्डर। तो वो वर्ल्ड ऑर्डर था जिसकी वजह से ना सिर्फ जम्मू कश्मीर की रियासत पे हमला हुआ और तकसीम करवाया गया Pakistan के जरिए उस रियासत को, बल्कि बलूचिस्तान के ऊपर भी Pakistan से हमला करवाया गया 28 मार्च 1948 को और उसको जबरदस्ती Pakistan में शामिल किया गया ताकि कहीं से भी जो है हिंदुस्तान का जमीनी रास्ता सेंट्रल एशिया तक जो है वो ना दिया जा सके। अब मसला ये है कि pojk को हासिल करना चुटकी का काम है इंडियन आर्मी के लिए, 48 घंटे में पहुंच जाएंगी फौजें हर जगह। लेकिन सवाल ये नहीं है, और सवाल ये भी नहीं है कि क्या India इस बात से डर रहा है कि अगर हमने हमला करके वापस लिया तो Pakistan के साथ जंग हो जाएगी और पता नहीं Pakistan एटम बम फेंक देगा। ये भी मसला नहीं है। मैंने बहुत सोचा इस पे। मसला जो आ रहा है, जो अटका हुआ है, वो यहां है कि इस ग्लोबल वर्ल्ड ऑर्डर को जो 1947 में कायम किया गया अंग्रेजों की तरफ से, उस वक्त के अंग्रेजों की तरफ से, इसको, इसमें उथल पुथल का क्या रिजल्ट होगा अगर ये उस वक्त का कायम किया हुआ ग्लोबल ऑर्डर जो ग्रेट गेम का के बड़े प्लान का हिस्सा है, उसको अगर चेंज किया India ने यक तरफा तौर पे मोदी जी, उसका जो है वो इंपैक्ट क्या होगा? उसका इंपैक्ट बहुत खतरनाक होगा। और उसी रोशनी में मैं समझता हूं कि अब जो मोदी जी रूस गए हैं और जो ये लाइन ले रहे हैं, ये मुझे लगता है ब्रिक्स के जरिए एक नया जो ये ब्लॉक था इसको नई स्ट्रेंथ देने की कोशिश की जा रही है।
जी, जी।
ये आवश्यकता की जा रही है कि इसको मजबूत किया जाए ताकि एक इंटरनेशनल बैलेंस क्रिएट हो India के हक में। तो ये मैं समझता हूं ये वक्त pojk को आजाद कराने का शायद नहीं है। और मैं एज अ pojk सिटीजन, एज ए भारतीय नागरिक, एज अ देशभगत, मैं और Pakistan का जुल्म सहने के लिए तैयार हूं, लेकिन मैं ये इस बात के लिए तैयार नहीं हूं कि भारत को pojk की आजादी के नाम पर चक्कर दे के जंग में फंसाया जाए और फिर मेरे देश को दुनिया में जो है वो सैंक्शंस का सामना करना पड़े और you know ये सारे पड़ जाए उसको कि वो बैठे। ऐसा मुझे लगता है कि जैसे वेस्ट इस ताक में बैठा है कि मोदी साहब कोई गलती करें, India कोई गलती करे तो हम पड़ जाए सारे उसको।
जी।
तो इसलिए अभी अगर हमें और गुलामी में रहना है तो कोई मसला नहीं है, आ, हम वेट कर लेते हैं जब तक कि भारत जो है वो ये, अ, सही वक्त का तअय्युन नहीं करता, लेकिन उससे ये हकीकत तब्दील नहीं होगी कि हम भारतीय हैं, थे और रहेंगे।
एब्सोल्युटली और ये बात कभी बदल नहीं सकती है तो अ, कॉन्स्टिट्यूशनली है कि अ, जितने भी कश्मीर के नागरिक हैं, चाहे सरहद के उस पार जो कब्ज़े में हो और जो यहाँ पे हैं, सभी भारत के नागरिक हैं, जैसे कि मैं हूँ, आप हैं, सब इक्वली इंडियन सिटीज़न हैं। लेकिन अ, ये बात आपने बहुत अहम कही है कि मोदी जी अगर pojk को लेकर कोई कदम उठाएँगे, तो वो सोच समझ कर और सही वक़्त पे उठाएँगे क्योंकि अ, मोदी जी खुद ही इस बात को कह चुके हैं ग्लोबल प्लेटफ़ॉर्म्स पे कि आज हम जंग के दौर में नहीं हैं और जंग से कुछ भी हल नहीं होगा, इवेंचुअली बातचीत से ही रास्ते निकलते हैं और कश्मीर जो एक मसला है वो बहुत अहम है और बार-बार अ, ख़ास तौर से चाहे बीजेपी मैनिफेस्टो की बात करें या फिर प्रधानमंत्री मोदी या उनके जो अहम अ, मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी की बात करें, अमित शाह जी की बात करें, सबकी तरफ से समय-समय पर ये बात सामने आती है। इनफैक्ट रिसेंटली अ, जो चुनाव हुए अ, उसमें भी योगी जी की तरफ से ये बात सामने आई कि 6 महीने में pojk अ, हमारा वापस हमारे कब्ज़े में होगा और उम्मीद करते हैं कि 6 महीने के अंदर-अंदर अभी तो अ, 4 महीने ऑलमोस्ट बाकी हैं। अ, बहुत हालात बेहतर हो सकते हैं, बहुत कुछ हम अ, बदलते हुए देख सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि 6 महीने का जो टाइम योगी जी ने दिया था वो हो। लेकिन अ, हम अ, इस पूरे जो हम बात कर रहे थे शहबाज़ शरीफ की, अगर पीपल्स पार्टी निकल जाती है तो शहबाज़ शरीफ के पास कौन-कौन रह जाता है? कौन है उनके पास जो उनको सपोर्ट करेगा? या फिर वैसे ही होगा जैसे रिवायती होता है अ, जो जिस तरफ आर्मी चाहेगी सब चले जाएँगे।
मरियम नवाज,
<laughs> क्या होने वाला है?
उनके पास में मरियम नवाज ही रह जाएगी
<laughs> कोई पार्टी उनके साथ नहीं जाएगी, सब चले जाएँगे उधर।
सब, क्योंकि ये काम पीपल पार्टी के कहने से नहीं ना होगा, ये काम ऊपर वालों के कहने से होगा, तो वो जिधर कहेंगे सब उधर चले जाएंगे।
तो मतलब हमें फिर बहुत जल्द ही एक नया Pakistan में प्रधानमंत्री नज़र आएगा, ऐसा ऐसी संभावनाएँ ब
देखें, वो Pakistan में कुछ भी हो सकता है, कभी भी हो सकता है, कोई कुछ नहीं कहा जा सकता, अनप्रेडिक्टेबल कंट्री।
जी, बिल्कुल। एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली और अ, ऐसा कुछ हालात बनते नज़र आ रहे हैं Pakistan में PoliticalCrisis एक बार फिर से, हालाँकि Pakistan और PoliticalCrisis साथ-साथ चलते रहते हैं। अ, बहुत-बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप हमारे साथ इस चर्चा में जुड़े, बहुत अहम आपने पॉइंट्स और जो analysis आपकी वो बहुत अहम है। I am sure दर्शकों तक आपकी बात पहुँचेगी, लोग सुनेंगे और उसको अ, बहुत अ, बेहतरीन तरीके से उसको लेंगे। बहुत-बहुत धन्यवाद आपका। नमस्कार, जय हिंद।
आपका बहुत शुक्रिया, नमस्कार, जय हिंद।